नमस्कार, मैं राजीव कुमार, टीजीटी Hindi, प्रायोगिक विद्यालय, क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान NCERT मैसूर से आप तमाम विद्यार्थियों और दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं कक्षा आठवीं की Hindi पाठ्यपुस्तक दुर्वा भाग तीन में संकलित एक बहुत ही सुंदर कहानी को लेकर उपस्थित हुआ हूँ। यह कहानी तमिल भाषा में लिखी गई है, जिसकी लेखिका वल्ली कानन है। तमिल भाषा में लिखी इस रचना का Hindi अनुवाद श्री बालक राम नागर ने किया है। बालक राम नागर बाल साहित्यकार के रूप में जाने जाते हैं, जिन्होंने कई बाल नाटक भी लिखे हैं। पृष्ठभूमि। प्रस्तुत पाठ में एक आठ वर्ष की लड़की वल्ली अम्माई की बस यात्रा का वर्णन किया गया है। वह रोज घर से गुजरने वाली बसों को देखा करती थी। फिर एक दिन वह हिम्मत करके अकेले बस की यात्रा के लिए निकल पड़ती है। यात्रा के दौरान एक छोटी व अकेली लड़की के साथ क्या होता है, वह क्या देखती है, क्या महसूस करती है, वह वापस घर पहुँच पाती है या नहीं, इन सारे सवालों का जवाब हम इस कहानी में ढूँढने की कोशिश करेंगे। आज के इस कार्यक्रम के अंत में विद्यार्थी कहानी वाचन की आदर्श शैली से परिचित हो सकेंगे। इस रचना के मूल भाव को समझकर उसे अपने शब्दों में अभिव्यक्त कर सकेंगे। रचना में आए अपरिचित शब्दों के अर्थ समझकर उनका वाक्यों में प्रयोग कर सकेंगे। यात्रा के दौरान महसूस की गई खुशियों और तकलीफों की अनुभूति कर सकेंगे। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के प्रकारों से परिचित हो सकेंगे। तो आइए इस कहानी का आदर्श वाचन शुरू करते हैं। एक थी लड़की, नाम था उसका वल्ली अम्माई। आठ बरस की थी। उसे अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर सड़क की रौनक देखना बड़ा अच्छा लगता था। वल्ली अम्माई को अपना नाम भी बड़ा अच्छा लगता था। वैसे दुनिया में ऐसा कौन होगा जिसे अपना नाम पसंद ना हो।
सड़क पर वल्ली अम्माई की उम्र का कोई साथी नहीं था। अपनी दहलीज पर खड़े रहने के अलावा वह कर भी क्या सकती थी? और फिर उसकी माँ ने उसे सख्त ताकीद कर रखी थी कि वह खेलने के लिए अपनी सड़क छोड़कर दूसरी सड़क पर ना जाएँ। सड़क पर सबसे ज़्यादा आकर्षित करने वाली वस्तु कस्बे की बस थी, जो हर घंटे उधर से गुजरती थी। एक दफ़ा जाते हुए और एक दफ़ा लौटते हुए। हर बार नई नई सवारियों से लदी हुई बस का देखना वल्ली अम्माई की कभी ना खत्म होने वाली खुशी का खजाना था। हर रोज वह बस को देखती और एक दिन एक नन्ही सी इच्छा उसके नन्हे से दिमाग में घुसकर बैठ गई। कम से कम एक बार तो वह बस की सैर करेगी ही। नन्ही सी इच्छा बड़ी और बड़ी होती चली गई। वल्ली बड़ी हसरत से उन लोगों की तरफ़ देखती जो सड़क के नुक्कड़ पर बस से उतरते चढ़ते, जहाँ पर बस आकर रुकती थी। उनके चेहरे इसके दिल में सौ सौ इच्छाएँ, सपने और आशाएँ जगा जाते। उसकी कोई सखी सहेली जब उसे अपनी बस यात्रा का किस्सा सुनाती, शहर के किसी दृश्य का हाल बताकर डिंग हाँकती तो वल्ली जल भुन जाती। घमंडी घमंडी वह चिल्लाती। चाहे वल्ली और उसकी सहेलियों को इस शब्द का अर्थ मालूम नहीं था, फिर भी इसका बेधड़क इस्तेमाल करती। दिनों दिन, महीनों महीने वल्ली ने बस यात्रा से संबंधित छोटी मोटी जानकारी गाँव से कभी कभार शहर जाने वालों और बस में प्रायः सफ़र करते रहने वाले यात्रियों की आपसी बातचीत से प्राप्त कर ली थी। उसने आप भी कुछ लोगों से इस बारे में सवाल पूछे थे। शहर उसके गाँव से कोई दस किलोमीटर दूर था। एक ओर का भाड़ा था तीन पैसे। इसका मतलब जाने और लौटने दोनों ओर के साठ पैसे। शहर तक पहुँचने में बस को पौन घंटा लगता था। शहर पहुंचकर अगर वह बस में ही बैठी रहे और तीस पैसे और चुका दे तो उसी बस में बैठी बैठी वापस भी आ सकती है। यानी अगर वह गाँव से दोपहर एक बजे चल दे तो पौने दो बजे शहर पहुँच जाएगी और फिर उसी बस से वह अपने गाँव कोई तीन बजे लौट आएगी।
इसी प्रकार वह हिसाब पर हिसाब लगाती रही, योजना पर योजना बनाती रही। एक दिन की बात है, जब यह बस गाँव की सीमा पार करके बड़ी सड़क पर प्रवेश कर रही थी, एक नन्ही सी आवाज़ पुकारती हुई सुनाई दी, बस को रोको, बस को रोको। एक नन्हा सा हाथ हिल रहा था। बस धीमी हो गई। कंडक्टर ने बाहर झांका और कुछ तुनक कर कहा, अरे भाई, कौन चढ़ना चाहता है? उनसे कहो कि जल्दी करें, सुना तुमने? बस मैं इतना जानती हूँ कि मुझे शहर जाना है और यह रहा तुम्हारा किराया, उसने रेजगारी दिखाते हुए कहा। ठीक ठीक, पहले बस में चढ़ो तो, कंडक्टर ने कहा और फिर उसे धीरे से उठाकर बस में चढ़ा लिया। च च च, मैं अपने आप चढ़ूँगी, तुम मुझे उठाते क्यों हो? कंडक्टर बड़ा हंसोर था। अरे मेम साहिब, नाराज़ क्यों होती हो? बैठो, इधर पधारो, उसने कहा। रास्ता दो भाई, मेम साहिब तशरीफ़ ला रही हैं। दोपहर के उस समय आने जाने वालों की भीड़ भाड़ घट जाती थी। पूरी बस में कुल छह सात सवारियाँ बैठी हुई थी। सभी मुसाफिरों की नज़र वल्ली पर थी और वे सब कंडक्टर की बातों पर हंस रहे थे। वल्ली मन ही मन झेप गई। आँखें फेर कर वह जल्दी से एक खाली सीट पर जा बैठी। गाड़ी चलाएँ बेगम साहिबा? कंडक्टर ने मुस्कुराकर पूछा। उसने दो बार सीटी बजाई, बस गरजती हुई आगे को बढ़ी। वल्ली अब कुछ आँखें फाड़ कर देख रही थी। खिड़कियों से बाहर लटक रहे पर्दे के कारण उसे बाहर का दृश्य देखने में बाधा पड़ रही थी। वह अपनी सीट पर खड़ी हो गई और बाहर झांकने लगी। इस समय बस एक नहर के किनारे किनारे जा रही थी। रास्ता बहुत ही तंग था। एक ओर नहर थी और उसके पार ताड़ के वृक्ष, घास के मैदान, सुदूर पहाड़ियाँ और नीला आकाश। दूसरी ओर एक गहरी खाई थी जिसके परे दूर दूर तक फैले हुए हरे भरे खेत। जहाँ तक नज़र जाती हरियाली ही हरियाली। आहा, यह सब कुछ कितना अद्भुत था। अचानक एक आवाज़ आई और वह चौंक गई। सुनो बच्ची, वह आवाज़ कह रही थी, इस तरह खड़ी मत रहो, बैठ जाओ।
वल्ली बैठ गई और उसने देखा कि वह कौन था। वह एक बड़ी उम्र का आदमी था जिसने उसी के भले के लिए यह कहा था, लेकिन उसके इन शब्दों से वह चिढ़ गई। यहाँ कोई बच्ची नहीं है, उसने कहा, मैंने पूरा भाड़ा दिया है। कंडक्टर ने बीच में पढ़ते हुए कहा, जी हाँ, यह बड़ी बेगम साहिबा हैं। क्या कोई बच्चा अपना किराया अपने आप देकर शहर जा सकता है? वल्ली ने आंखें तरेर कर उसकी ओर देखा। मैं बेगम साहिबा नहीं हूं, समझे? और हाँ, तुमने अभी तक मुझे टिकट नहीं दिया है। अरे हाँ, कंडक्टर ने उसी के लहजे की नकल करते हुए कहा और सब हंसने लगे। इस हंसी में वल्ली भी शामिल थी। कंडक्टर ने एक टिकट फाड़ा और उसे देते हुए कहा, आराम से बैठो, सीट के पैसे देने के बाद कोई खड़ा क्यों रहे? मुझे यह अच्छा लगता है, वह बोली। खड़ी रहोगी तो गिर जाओगी, चोट खा जाओगी। गाड़ी जब एकदम मोड़ काटेगी या झटका लगेगा तभी मैंने तुम्हें बैठने को कहा है बच्ची। मैं बच्ची नहीं हूं, तुम्हें बता दिया ना, उसने कुड़कर कहा। मैं आठ साल की हूं। क्यों नहीं, क्यों नहीं, मैं भी कैसा बुद्धू हूं, आठ साल, बाप रे। बस रुकी, कुछ नए मुसाफिर बस में चढ़े और कंडक्टर कुछ देर के लिए व्यस्त हो गया। वल्ली बैठ गई। उसे डर था कि कहीं उसकी सीट ही ना चली जाए। एक बड़ी उम्र की औरत आई और उसके पास बैठ गई। अकेली जा रही हो बिटिया? जैसे ही बस चली उसने वल्ली से पूछा। हाँ, मैं अकेली जा रही हूँ, मेरे पास मेरा टिकट है, उसने अकड़ कर तीखा जवाब दिया। हाँ हाँ, शहर जा रही हैं, तीस पैसे का टिकट लेकर, कंडक्टर ने सफाई दी। आप अपना काम कीजिए जी, वल्ली ने टोका, लेकिन उसकी अपनी हंसी भी छूट रही थी। कंडक्टर भी खिलखिलाकर हंसने लगा। इतनी छोटी बच्ची के लिए घर से अकेले निकलना क्या उचित है? बुढ़िया की बकझक जारी थी। तुम जानती हो शहर में तुम्हें कहाँ जाना है, किस गली में, किस नगर में? आप मेरी चिंता ना करें, मुझे सब मालूम है, वल्ली ने पीठ मोड़ मुंह खिड़की की ओर करके बाहर झांकते हुए कहा।
यह उसकी पहली यात्रा थी। इस सफ़र के लिए उसने सचमुच कितनी सावधानी और कठिनाई से योजना बनाई थी। इसके लिए उसे छोटी छोटी जो रोजगारी भी हाथ लगी, इकट्ठी करनी पड़ी। उसे अपनी कितनी ही इच्छाओं को दबाना पड़ा, जैसे कि वह मीठी गोलियाँ नहीं खरीदेगी, खिलौने, गुब्बारे कुछ भी नहीं लेगी। कितना बड़ा संयम था यह। और फिर विशेष रूप से उस दिन जब जेब में पैसे होते हुए भी गाँव के मेले में गोल गोल घूमने वाले झूले पर बैठने को उसका कितना जी चाह रहा था। पैसों की समस्या हल हो जाने पर उसकी दूसरी समस्या यह थी कि वह माँ को बताए बिना घर से कैसे खिसके। लेकिन इस बात का हल भी कोई बड़ी कठिनाई पैदा किए बिना ही निकल आया। हर रोज दोपहर के खाने के बाद उसकी माँ कोई एक बजे से चार साढ़े चार बजे तक सोया करती थी। वल्ली का बीच का यह समय गाँव के अंदर सैर सपाटे करने में बीतता था, लेकिन आज वह यह समय गाँव से बाहर की सैर में लगा रही थी। बस चली जा रही थी, कभी खुले मैदान से, कभी किसी गाँव को पीछे छोड़ते हुए और कभी किसी ढाबे को। कभी यह लगता कि वह सामने से आ रही किसी दूसरी गाड़ी को निकल जाएगी या फिर किसी पैदल यात्री को, लेकिन यह क्या, वह तो उन सबको दूर पीछे छोड़ती हुई बड़ी सावधानी सफाई से आगे निकल गई। पेड़ दौड़ते हुए उसकी ओर आते दिखाई दे रहे थे, लेकिन बस रुकने पर वे स्थिर हो जाते और चुपचाप बेबस से खड़े रहते। अचानक खुशी के मारे वल्ली तालियाँ पीटने लगी। गाय की एक बछिया अपनी दुम ऊपर उठाए सड़क के बीचों बीच बस के ठीक सामने दौड़ रही थी। ड्राइवर जितनी जोर से भोंपू बजाता उतना ही ज्यादा वह डर कर बेतहाशा भागने लगती। वल्ली को यह दृश्य बहुत ही मजेदार लगा और वह इतना हँसी इतना हँसी कि उसकी आँखों में आँसू आ गए। बस बस बेगम साहिबा, कंडक्टर ने कहा, कुछ हँसी कल के लिए रहने दो। आखिर बछिया एक ओर निकल गई और फिर बस रेल के फाटक तक जा पहुँची।
दूर से रेलगाड़ी एक बिंदु के समान लग रही थी। पास आने पर वह बड़ी और बड़ी होती चली गई। जब वह फाटक के पास से धड़धड़ाती दनदनाती हुई निकली तो बस हिलने लगी। फिर बस आगे बढ़ी और रेलवे स्टेशन तक जा पहुँची। वहाँ से वह भीड़ भड़क्के वाली एक सड़क से गुजरी, जहाँ दोनों ओर दुकानों की कतारें थीं। फिर मुड़कर वह एक और बड़ी सड़क पर पहुँची। इतनी बड़ी बड़ी सजी दुकानें, उनमें एक से एक बढ़कर चमकीले कपड़े और दूसरी चीजें। भीड़ की रेलम पेल, वल्ली हैरान, भौचक्के सी हर चीज को आँखें फाड़े देख रही थी। बस रुकी और सभी यात्री उतर गए। ए बेगम साहिबा, आप नहीं उतरेंगी क्या? तीस पैसे की टिकट खत्म हो गई, कंडक्टर ने कहा। मैं इसी बस से वापस जा रही हूँ। उसने अपनी जेब में से तीस पैसे और निकालकर रेजगाड़ी कंडक्टर को देते हुए कहा। क्या बात है? कुछ नहीं, मेरा बस में चढ़ने को जी चाहा, बस। तुम शहर देखना नहीं चाहती? अकेली? ना बाबा ना, मुझे डर लगता है, उसने कहा। उसके हाव भाव पर कंडक्टर को बड़ा मजा आ रहा था। लेकिन तुम्हें बस में आते हुए डर नहीं लगा? उसने पूछा। इसमें डर की क्या बात है? बल्ली ने जवाब दिया। अच्छा तो उतरकर उस जलपान गृह में हो आओ, कॉफी पी लो, इसमें डर की क्या बात है? उहुं, मैं नहीं पीऊंगी। अच्छा तो क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ पकौड़े या चबैना लाऊं? नहीं, मेरे पास इसके लिए पैसे नहीं हैं, मुझे बस एक टिकट दे दो। जलपान के लिए तुम्हें पैसे की जरूरत नहीं, पैसे मैं दूँगा। मैंने कह दिया ना, नहीं, उसने दृढ़तापूर्वक कहा। नियत समय पर बस फिर चल पड़ी। लौटती बार भी कोई खास भीड़ नहीं थी। एक बार फिर वही दृश्य, लेकिन वह जरा भी नहीं उबी। हर दृश्य में उसे पहले जैसा मजा आ रहा था, लेकिन अचानक, ओह देखो, वह बछिया सड़क पर मरी पड़ी थी, किसी गाड़ी के नीचे आ गई थी। ओह, कुछ क्षण पहले जो एक प्यारा सुंदर जीव था, अब अचानक अपनी सुंदरता और सजीवता खो रहा था। अब वह कितना डरावना लग रहा था। फैली हुई टांगें, पथराई हुई आँखें, खून से लथपथ।
ओह, कितने दुख की बात। यह वही बचिया है ना जो बस के आगे आगे भाग रही थी जब हम आ रहे थे? वल्ली ने कंडक्टर से पूछा। कंडक्टर ने सिर हिला दिया। बस चली जा रही थी। बछिया का ख्याल उसे सता रहा था। उसका उत्साह ढीला पड़ गया था। अब खिड़की से बाहर झांक कर और दृश्य देखने की उसकी इच्छा नहीं रही थी। वह अपनी सीट पर जमी बैठी रही। बस तीन बजकर चालीस मिनट पर उसके गांव पहुंची। वल्ली खड़ी हुई। उसने जम्हाई लेकर कमर सीधी की और कंडक्टर को विदा कहते हुए बोली, अच्छा फिर मिलेंगे जनाब। वल्ली कानन, अनुवाद बालक राम नागर। आपने कहानी वाचन के दौरान कुछ अपरिचित शब्दों पर गौर किया होगा, तो आइए पहले उन शब्दों के सामान्य अर्थ और वाक्य में उनके प्रयोग को जानते हैं। शब्द, अर्थ और वाक्य प्रयोग। पहला शब्द है रौनक, जिसका अर्थ है चमक दमक या चहल पहल, जिसे अंग्रेजी में ब्राइटनेस कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखते हैं। शाम को बाजार की रौनक देखते ही बनती है। दूसरा शब्द है दहलीज, जिसका अर्थ है प्रवेश द्वार, जिसे अंग्रेजी में थ्रेशोल्ड कहते हैं। वाक्य प्रयोग, लड़की अपने घर की दहलीज पर खड़ी थी। तीसरा शब्द है सख्त ताकीद, यानी कड़ी चेतावनी, जिसे अंग्रेजी में स्टडी वार्निंग कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, माँ ने बच्चे को घर से बाहर ना निकलने की सख्त ताकीद दी। चौथा शब्द है हसरत, जिसका अर्थ है इच्छा, जिसे अंग्रेजी में डिजायर कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, लड़की की बड़ी हसरत थी कि वह बस की सैर करे। पांचवा शब्द है नुक्कड़, जिसका अर्थ है गली का मोड़, जिसे अंग्रेजी में कॉर्नर कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, बस हमेशा नुक्कड़ पर रुकती है।
अगला शब्द है डिंग हाँकना, जिसका अर्थ है अपनी बड़ाई करना। यह एक मुहावरा भी है जिसे अंग्रेजी में ब्रैगिंग कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, अपने बारे में ज्यादा डिंग हाँकना अच्छा नहीं। अगला शब्द है बेधड़क यानी बेझिझक, जिसे अंग्रेजी में विदाउट एनी हेजिटेशन कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, वह बेधड़क कमरे के भीतर आ गया। अगला शब्द है पौन घंटा यानी 45 मिनट का समय, जिसे अंग्रेजी में क्वार्टर पास्ट वन आवर कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, शहर तक पहुंचने में बस को पौन घंटा लगता था। अगला शब्द है रेजगारी यानी छुट्टे पैसे, जिसे अंग्रेजी में चेंज कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, लड़की के पास रेजगारी नहीं थी। अगला शब्द है तशरीफ लाना, जिसका अर्थ है किसी के आने के बारे में सम्मानपूर्वक कहना, जिसे अंग्रेजी में टू कम कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, शहंशाह तशरीफ ला रहे हैं। अगला शब्द है लहजा, जिसका अर्थ है ढंग, जिसे अंग्रेजी में स्टाइल कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, उसके बोलने का लहजा सही नहीं था। अंतिम शब्द है चबैना, जिसका अर्थ है दालमोट या चुरमुरी वगैरह, जिसे अंग्रेजी में स्नैक्स कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, कहो तो मैं तुम्हारे लिए कुछ चबैना ले आऊं। प्यारे विद्यार्थियों, आइए अब इस कहानी के मूल बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। यह कहानी एक आठ वर्षीय लड़की की साहस और समझ की कहानी है। वल्ली के घर के सामने से हर घंटे में एक बस गुजरती थी जो शहर को जाती थी। उसके मन में बस से यात्रा करने की इच्छा जगती थी और वह कुछ पैसे जमा करके बस में बैठ जाती है। बस के कर्मचारी और सहयात्री इस अकेली लड़की को देखकर आश्चर्यचकित हो जाते हैं। आने और जाने के दौरान वल्ली रास्ते के प्राकृतिक दृश्यों का खूब आनंद उठाती है, जैसे एक नहर के किनारे किनारे बस का चलना, नहर के उस पार ताड़ के पेड़ों की पंक्तियाँ, घास के मैदान, सुदूर पहाड़ियाँ और नीला आकाश आदि।
यह कहानी बाल मनोविज्ञान पर आधारित है। एक बच्चे के मन की आशाओं और आकांक्षाओं तथा उसकी छोटी छोटी खुशियों को इस रचना का आधार बनाया गया है। इस कहानी की रचना कला की बात करें तो हम पाते हैं कि यह कहानी लेखिका के अपने बचपन के यादों पर आधारित है। इस कहानी को पढ़कर सहसा यह पता नहीं चलता कि यह मूल नहीं बल्कि अनुवाद है। यह किसी अनुवादक की बहुत बड़ी सफलता है। इस रचना की केंद्रीय पात्र वल्ली का चित्रण रेखाचित्र की शैली में किया गया है, जिसे पढ़ते ही एक लड़की का चित्र पाठक के मन में उभर आता है। वाक्य विन्यास के स्तर पर देखें तो इस रचना में छोटे छोटे और सरल वाक्यों का प्रयोग किया गया है। साथ ही मुहावरों का प्रयोग भी स्थान स्थान पर मिलता है, जैसे खुशी का खजाना होना, दिमाग में घुस जाना, हसरत से देखना, डिंग हाँकना, जल भुन जाना, हिसाब लगाना, आँखें फाड़ना, पीठ मोड़ना, घर से खिसकना आदि। व्याकरणिक बिंदु की बात करें तो इस कहानी में उत्पत्ति अथवा स्रोत के आधार पर शब्दों के चार प्रकार यानी तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज का भरपूर प्रयोग हुआ है। तो आइए उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के प्रकारों का संक्षिप्त परिचय प्राप्त करते हैं। इस कहानी में रौनक, दहलीज, सख्त ताकीद, दफा, हसरत, तशरीफ, बेगम साहिबा आदि शब्दों का प्रयोग हुआ है। दरअसल यह उर्दू और फारसी के शब्द हैं, जबकि बस, किलोमीटर, कंडक्टर, टिकट आदि अंग्रेजी भाषा के शब्द हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो ये सभी विदेशज शब्द कहलाते हैं। यानी भारतीय भाषाओं को छोड़कर अन्य भाषाओं से जो शब्द Hindi में आए हैं उन्हें विदेशज शब्द कहते हैं। कुछ शब्द ऐसे हैं जो भारत के विभिन्न क्षेत्रों तथा आम बोलचाल की भाषा से लिए गए हैं, जैसे धोती, लोटा, खिचड़ी, डिबिया, पगड़ी, लाठी, कटोरा, फुनगी आदि। इन्हें देशज शब्द कहते हैं।
कुछ शब्द ऐसे भी हैं जो बिना रूप बदले संस्कृत से सीधे Hindi में आए हैं, जैसे दुग्ध, रात्रि, जल, गुरु, फल, शत, क्षीर आदि। ये सभी शब्द तत्सम शब्द कहलाते हैं। कुछ शब्द ऐसे भी हैं जो संस्कृत से सीधे न आकर पाली, प्राकृत और अपभ्रंश से होते Hindi में आए हैं, यानी संस्कृत के मूल रूप में थोड़े से बदलाव लेकर आए हैं, जैसे अग्नि से आग, वत्स से बच्चा, उष्ट्र से ऊंट, चतुर्थ से चौथा, नव से नौ आदि तद्भव शब्द कहलाते हैं। प्यारे दोस्तों, आशा करते हैं आपको यह कहानी अच्छी लगी होगी। हमने आपके लिए कुछ प्रश्न तैयार किए हैं जिनके उत्तर ढूंढकर आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो पहला प्रश्न है, आपने बस, ट्रेन, हवाई जहाज आदि की यात्रा की होगी। उस यात्रा से जुड़ी किसी रोमांचक घटना या स्मृति का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। दूसरा प्रश्न, अलका सरावगी लिखित कभी शैतानी ना करने वाला लड़का शीर्षक कहानी को पढ़कर बताइए कि बस की सैर की वल्ली और इस कहानी के गोलू के चरित्र में क्या-क्या अंतर है। इस कहानी को आप दिए गए लिंक या क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पढ़ सकते हैं। तीसरा प्रश्न है, मोहन राकेश द्वारा रचित गिरमिट का सपना कहानी को पढ़कर गिरमिट के सपने और वल्ली के सपने में क्या समानता है, यह अपनी नोटबुक में लिखिए और अपने दोस्तों के साथ चर्चा कीजिए। चौथा और अंतिम प्रश्न है, यात्रा के पहले और या के दौरान ध्यान रखने योग्य बातों को समझाते हुए अपने छोटे भाई या बहन को पत्र लिखिए। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे नए पाठ के साथ। तब तक के लिए विदा। धन्यवाद।